हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टू माई यूट्यूब चैनल आप सब कैसे हैं आई हो कि आप सब ठीक होंगे आज मैं आपके साथ एक ऐसी खुशी शेयर करने जा रहे हैं जिसकी तमन्ना हर किसी को होती है क्या चैनंतोब का मैं शेयर करने जा रही हूं तो मैंने यहां सियर्टल में मेंने घर खरीदा है उसी की वीडियो में शेयर कर घंड में फेरु किया कैसे घर की दूजा आपके économique है ऑयसे घर के लिए पाटी विशन करके खरीद रहे हैं तो थोड़ा सा देखियो क्या खरीद रहे हैं किसलिए चाहिए कहां तो देखिए इदर हमारी इसे बड़ी कोशिय में यहां नहीं सामिल हो सकते हैं लेकिन वो घर से पूजा करके लग लग रहा है। कि वा साथ पूजा कर रहे हैं एक दिन पहले में थोड़ा ऑप निखुशियां शेयर कर रहे हैं आफिस में लोगों को समोश और मिठाया कि ला रहे हैं अब पूजा तो हो गई है दूसरे दिन अब हम लोग हाउस्वाविंग पाइटी के लिए तो यह चपल जूते देखके पता चल रहा होगा कि काफ़ी लोग आए है तो यह चपल जूते तो चलिए मैं अब आपको पने सूइट हों की कुछ जल्किया दिखाती हूं तो यह मैंने इसको कैसे डेकोरेट किया है पूरी तायारिया करने में हम लोगों को कम से कम चार पांस दिने कि मतलब घर का डेकोरेशन करना पूजा करना और उसके बाद जो भी खाने बने हुए हैं वो सब हम लोगों ने मिलके बनाए हूं लगबच 40-45 लोगों का खाना हमने बनाया है तीवारी जी की खुशेदे को कैसे चेहरी पे चाहला करही है तो चले हम आपको ले चलते हैं खाने की तरफ जहां पे खाने का अरेंजमेंट है हमने कितनी सारी डिसेज बनाई हैं बहुत सारी चीजी बनाई है और यहां पी तो जो हमने केक कट किया है तो वहा कि चलो बच्चों को सर्फ कर दिया जाए और केक्ब और यह है गुलाब चामन जो खाने के बाद सर्फ किया जाएगा और यह हमने खाने पिने की सारी बिवस्ता घर से बाहर गराज में किया है क्योंकि गिरने जैसे खाना हो गयरा अंदर में गिरने का कोई डर नहीं रहेगा तो यह देखे इतने सारे खाने हैं जिसमें की पनीर है गोबी है जीरा राइस है दाल तड़का है बुंदी राइता है और इधर वही अपना इंडिया का पुरा इंडियन खाना पूरी है शैलड है और एक चीछ ढग गया है वो नहीं दिख रहा है वो इस प्रिंग रोल है वे लगा थे उमारी में नहीं भी पाटी कुछ ऐसी थी और बहुत सारे लोग इस फोटो में नहीं आए हैं लेकिन बहुत है उताET तो मैंने अपने इस वीडियो में केवल पूजा और पाइटी की वीडियो दिखाया है मैंने अपने घर का फोटो मनलब घर की वीडियो नहीं दिखाया है तो मैं अपने नेक्स वीडियो में पूरा घर आपको दिखाऊंगी कि यहां की घर देखने में कैसे होती है और मेरा घर कैसे देखने में लगता है